असलाम वालेकूम वीवर्स वेलकम टुमाइच चैनल कोसर परवीन की देशन आज मैं आपको इस फिरोग की जो मैंने शोट फिरोग बनाया है पांट से छे साल की बेबी के लिए यह शोट फिरोग है जो मैं गरारे पे पहनाऊंगी और यह जो तिकोन का डिजेन है इसका मैं गरारा बनाऊंगी तो चलते इसकी कटिंग और स्टिजिंग की तरफ यह बहुत ही प्यारा और पाड़ी वेर ड्रेस है जो आप अपनी बच्ची को बिना सकते हैं तो यह चिकन करी का कपड़ा है और मैं आपको नाप और पुरी स्टिचिंग इसकी बताती हूँ इन्शाला आपको पसंद आएगा और यह इसका गरारे का कपड़ा है और यह कुछ और गंजा की मैंने पटियां जो नीचे मैंने डिजाइन बनाई है उसमें यूज करेंगे और कुछ लेस मिलाई हूँ जो मिरार का लुक देगी एक लेस तो यह लगाऊंगी इन्शाला डेकोरेट कर इसकी में नाप ले रहे हूं साड़े पांच इंच है और यहां पर मैं तक्रीबन छे से सवा छे इंच निशान लगाऊंगी आम हो का और शोल्डर से थोड़ा आड़ा लेकि इस तरीकी से कट करूंगी यह राउंड शेप दूंगी यहां से चेस की नाप मैंने रखी है तक और यह विंटर का है तो मैं थोड़ा चोड़ा ही रखती हूं क्यूंकि अंधर से हाय निग वगिरा या इनर पहनाना होता है बच्चियों को यह इसका बेक साइड का कपड़ा है यह भी इतना ही लंबा है लेकिन यहां से मैंने बटन पट्टी के लिए आधा इंच तकरिबन फोल कर लिया है अगर कपड़ा ज्यादा है तो आप इसी को फोल करने वलना पट्टी लगानी पड़ती है तो मेरे पास इतना ही कपड़ा था इसलिए मैंने फोल करके दूसरी पट्टी भी लगानी है इसके गले के नाप में ले रहे हूं धाई इंच और यहां नीचे से मैं तीन इंच ले रहे हूं तीन इंच तक मैंने निशान लगा के इस तरीके से वी गला बनाना है और थोड़ा मैं इसको राउंड शेप दे दूँगी इस तरीके से अब इसको कट कर दूँगी मैंने फ्रेंट कट कर दिया है और बेक जो है वो थोड़ा कम रखते हैं तो वो दो इंच पे मैं कट करूँगी अब पूरी कटिंग करके मैं आपो दिखाती हूँ यहां से मैंने कट लगा है इसलाई का और यहां से थोड़ा ट्रिम करके फिर इसको भी सेंटर कट लगा दूँगी यहां से यहां नीचे से भी मैंने कट लगाया असलाई का अब यह इसका नीचे का हिस्सा है फिरॉग का और जो ओपन साइड है मैंने यहां से रखी है यह देखें इसकी जो लंबाई है वो तकरीबन नो इंच से सवा नो इंच तक है और इसकी चोड़ाई जो है 16 इंचे से इसकी मैं टोटल लंबाई रखूंगी 20 इंचे तकरीबन बीड से 21 इंचे में रखूंगी तो यह देखें यहां पे मार्जन में रख रहे हूं इसको देखते हैं कितना हो रहा यह तो यह तकरीबन साड़े 17 इंचे से तो मैं इतने इंचे से 3 से 4 इंचे से बढ़ा के यह और गंसा का कपड़ा इसमें अटेज करूंगी और इसमें मैं लेसिस को डेकॉरेट करूंगी यह तकरीबन 4 इंचे से है तो क्योंकि यह पीस था तो इसको मैंने यूटिलाइस किया है और यह तकरीबन 20 इंच तक इसकी लंबाई हो जाएगी इस तरह के से मैं लेसिल लगाऊंगी यह चिकन कड़ी का कपड़ा है तो इसको लाइनिंग लगाना ज़रूरी होता है मैंने लाइनिंग का कपड़ा कट कर लिया है और बस मैंने फ्रेंट रखके उसके उपर ही कटिंग कर ली है यहां पर जो गला मैंने कट किया था उसको लाइनिंग के साथ ही मैं सिलाई करके आई हूँ यह देखे इसको मैं कट करूँगी जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा और इसको मैं कट लगाऊंगी छोटे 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 इस तरीके से फिर इसको इस तरीके से मैं पलट दूँग तो यह गला भी इसमें बन जाएगा, एक्स्ट्रा कोई आपको पट्टी यूज़ करनी नहीं पड़ेगी, और मुझे अंगरखा इस्टेल देना है, मैंने कटिंग नहीं की लेकिन मैं इसको निशान लगाके और यहां से मेलेस लगाऊंगी, और मैंने आपको ट्रिक पेले भ लानी है, धागा नहीं डालना तो इसमें चुना जाते हैं, और आराम से 1-1.5 इंच की पट्टी गुलाई में लग सकती है, तो मैंने वही किया है, और यहां पर यह राउंड शेप में थोड़ी आ गई है, तो मैं इसको यहां से इस तरीके से रखती हुई, और इस तरीके स सिधा करके, जो निशान लगाया था, उसके उपर ही रखते हुए आपको लेस को सिलाई लगा देनी है, यह देखें, दूसरी लेस को भी मैं ऐसे ही कर रही हूँ, पीछे से लेस को रोकना है, और फिर सिलाई चलानी है, तो वो थोड़ी राउंड शेप में आ जाती है, फि और इस तरीके से मैंने, यह देखें, इस तरीके से सिलाई लगाई है, और लेस की दूसरी साइड से भी मैंने सिलाई लगाई है, बहुत अच्छी और फिनिशिंग के साथ यह सिलाई लग जाती है, और यहां पे मैंने कपड़ा लिया है, जिससे गरारा बनाऊंगी, यह त नीचे वाला हिस्सा जोडने से पहले यह दिकॉन बनाते में इसके उपर रखते हुए, यह देखे इस तरीके से रखें कि दूसरा शूरू होने से पहले उससे पहले यह सलाहिमे आ जाएए इस तरीके से, अगर आप गेप करेंगी तो वह बहुत गेप आ जाएगा तो वह का इसको एक बड़ी चाल से में इसले लगाँगी और उसके चुन बनाओंगी यह एक धगा लेके कोई साब भी धगा लेके इसको खेंचेंगे तो इस तरीके से यह चुन बनते जाएंगे और मैं यहां से इसको रखूंगी और इसका मैंने सेंटर पे कट भी लगाया है ताकि जो है सेंटर का हमें पता चल सके क्योंकि चुन जो है वो बराबर होने चाहिए यह देखे यहां पर मैंने सेंटर माग किया हुआ है कट लगा के और जो अपर पार्ट था जो उपर वाला सेंटर का उसको भी मैंने कट लगाया है तो दोनों कट जो दोनों सेंटर है वो आपस में जोड़के और हमें इस तरीके से सेट करनी है चुनों को के बराबर हो जाए और सिलाई मैंने जो नीचे तिकोन पे लगाय थी उसके उपर ही सिलाई लगाओंगी यह देखें इसका लगक किस तरीके से आया है इन तिकोन को नीचे करके और उपर यहां से सिलाई लगा लगा लूगी किनारे पे यह पुरा बन गया है इसको नीचे की तरफ करते हुए और पीछे के साइड जो जोड है उसको अंदर करते हुए सिलाई लगा लूँगी और यहां पर और्गंसा का कपड़ा में अटेज कर दूँगी यह देखें मैंने अटेज करके और लेस्स भी लगा दी है दोनों जैसे मैंने अंगर रखाय स्टेर में लगाई थी तो आपको मैं बताती हूँ मैंने कैसे लगाई थी और गंसा के कपड़ा मैंने लिया था उसके उल्टी साइड पर मैंने एक साइड स्लाई लगा के इसको पलट दिया था सीधे की तरफ और यहां से दूसरी लेस्स लगा ली थी इस तरह के से और फिर उपर की साइड मेने यह दोनों लैस। लगाई है यह फरोग का बेक साइड है इसका भी मैं इसी तरह के से स्टेश करूँँगी यहां गले से में स्टिच करके दिखाती हूँ आपको यह देखे मैंने दोनों को स्टिच कर दिया है और इसको मैं सीधे साइड पलट दूँगी फिर एकट लगा के इसको फिर दोनों साइड को मैं पलट दूँगी इसमें गला भी बन जाता है जैसे हमने फ्रेंड को किया था और यहां से मैं बटन पटी एक को फोल्ड कर दूँगी और दूसरे को पटी लगाके और बाहर निकाल दूँगी ताकि बटन फिक्स हो जाए यह देखें एक को मैंने मोड दिया है और दूसरे को मैंने यहां से पटी लगाई है उल्टी साइड से पटी लगाके इसको इस तरीक इसे टरं करके यहां से किनारे से सिलाई लगा लूँगी यह देखें यहां से सिलाई लगा लूँगी तो ये बाहा निकला हुआ हिस्सा होगा जिस पे मैं टेच पटर लगाऊंगी ये फिरा की जो बेक साइड है उसका नीचे वाला हिस्सा है इसको मैंने कोई लेस वगेरा नहीं लगाई सिर्फ फिरेंड को डेकोरेड किया है और इसको भी मैं यहां से सिर्फ लगा के आऊंगी चुन बनाने के लिए ये देखें इस तरह किसे आएगा और यहां से मैं चुन बनाऊंगी कोई भी एक धागा खेंच के इसके चुन बनाऊंगी ये देखें बेक साइड को मैंने चुन लगा के इसको अटेच कर दिया है ये पुरा रेडी हो गया है फ्रेंट पार्ड भी रेडी था अब दोनों को अटेच करूँगी तो यहां शुल्डर अटेच करूँगी और साइड की सिलाई लगा के फिर स्लीस जोड दूँगी ये देखें मैंने स्लीस जोड दी है स्लीस को भी मैंने और्गन्स का कपड़ा लगाया है और इस तरीके से लेसे से डेकोरेड किया है इसमें तिकुन भी लगे हुए है और यहां से मैं डोरी अटेच करूँगी उमिद करती हूँ आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और आप सब कर शुक्रिया मेरे चैनल को पसंद करने का मेरे वीडियो को पसंद करने का मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया और उमिद करती हूँ मेरे वीडियो को आप शेयर करेंगे इंशाला थिंक्स पूर वाचिंग, आला हाफिज